सुपौल में बकौर और मधुबनी जिले के बीच बन रहे पुल का तीन गार्टर गिर गया है। इस हादसे में एक की मौत हो गई है और 15 से 20 मजदूर घायल हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि 30 से ज्यादा मजदूरों के दबे होने की आशंका है। हालांकि प्रशासन की ओर से आठ लोगों के दबे होने की बात कही जा रही है। बताया जा रहा है कि पुल का एक हिस्सा कोसी नदी में गिर गया और गार्टर गिरकर तीन फीट नीचे तक धंस गया है। बता दें कि ये पुल केंद्र सरकार की बड़ी योजनाओं में से एक है। यहाँ देश का सबसे लंबा पुल बन रहा है, जो केंद्रीय परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की ओर से 1200 करोड़ की लागत से बनाया जा रहा है। इसकी लंबाई लगभग 10.2 किलोमीटर से ज्यादा है। अप्रोच रोड मिलाकर पुल की कुल लंबाई 13.3 किलोमीटर होगी और पुल का निर्माण 2023 तक पूरा होना था, लेकिन कोरोना और बाढ़ के कारण पुल निर्माण का समय बढ़ गया।